गाते वक्त अपनी आवाज खुद कैसे सुने उस पर आज में चर्चा करने जा रहा हूँ पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको समझ आएगा कुछ ऐसी टेकनीक्स बताने जा रहा हूँ वैसे तो कुछ ऐसी खासा टेकनीक्स नहीं है मगर हाँ कुछ पैंत रहे हैं चोटे मोटे जिससे रियाज करते वक्त या गाते वक्त अगर आपको एग्जैक्ली सुनना है कि आपका सुर कैसा साउंड कर रहा है या फिर बहुत तशोर गल है आसपास या भीड है या ग्रुप में आप गा रहे हैं और तब आपको अपनी आवाज सुनने और आपके पास हेड़फोन्स या ऐसा कुछ नहीं है या माइक्रोफोन नहीं लगा रखा है लाइव आप गा बजा रहे हैं और उसमें आपको अपनी आवाज सुननी है तो कुछ ऐसी छोटी मोटी टेक्नीक्स हैं आज उस पर हम चर्चा करते हैं तो पूरे वीडियो देखेगा भला गमों से कहां हारे जाने वाले थे वसीम बरेलवी सहाब के लिखी बहुत खुबसूरत सी घजल मैंने कोशिश करी उसकी कॉंपोजिशन करने की पर हम लोगों ने उसे रिकॉर्ड करके SPW के चैनल पर उसे अपलोड किया है रिलीज किया है अब सभी लोग देखें लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आईए बात करते हैं गाते समय अपनी आवाज सुनने में हमें दिक्कते होती हैं जैसे अगर अभी मैं इस कमरे में अकेला हूँ और मैं कुछ भी गाता हूँ तो कोई दिक्कत नहीं है मैं डिरेक्ट सुन सकता हूँ मुझे कोई शोरोगल नहीं है सुनने में लेकिन यही ज आज चल रहा है मुझे support देने के लिए चल रहा है या फिर group में हम दो लोग गा रहे हैं अब दो लोग सेम चीज रियाज कर रहे हैं या फिर अलग अलग चीज़ें गा रहे हैं तब भी थोड़े बहुत destruction है तब भी मुझे मेरी आवाज थोड़ी कम सुनाई देगी बनिजब लगा रहे हैं और microphone भी आपके पास है sound system भी आपके पास है भरा पूरा orchestra आपके पास है पूरी audience है तब भी जो singers है या इंस्ट्रुमेंट्स वाले हैं वो क्या करते हैं कानों में चोटे से earphone यहां पे लगा लेते हैं उन्हें कहते हैं इन-ear monitors जिसमें कि उनको उनका sound आ रहा है रियाज के लिए तो उनका volume हमेशा कम रखा कीजिए इतना loud भी नहीं रखना कि आपनी आवाज दब जाए और उनका बहुत ज्यादा sound हो जाए और आप फिर बेसूरे हो जाएंगे ना क्योंकि आपको अपना sound तो सुनाई दे नहीं रहा है आपको आभास हो रहा है एसा जबकि ऐसा हो नहीं रहा होता है और यहीं चीज कि उनकी volume इतनी भी कम मत रख दे ना कि आपको उनका सुर्ण सुनाई दे और आप सिर्फ अपना ही सुर्ण सुनाई दे तो आपको लगे कि हाँ यह तो सही जा रहा है उसको जांचने के लिए measure करने के लिए तानपूरा और harmonium का volume इतना average आपको रखना है और दोनों का देख कर कि जादा loud नहों जादा कम नहों यहीं चीज कब काम आती है अब इसी चीज के साथ आप देखिए तब भी आपको specifically अपनी आवाज सुनीए तो कुछ-कुछ चीजे हैं जो आप कर सकते हैं जो मैंने कुछ कलाकारों से observe क करिए कुछ गुरुओं से सीखिए तो मैं आज आपके साथ साजा कर रहा हूं आपके साथ बांट रहा हूं डिरेक्ट हमें हमारा साउंड ऐसे सुनाई देता है दोनों कान का जो हमारे डिरेक्शन है अब कुछ लोग कहते हैं वैसे आप देखेंगे अगर शास्त्रों में देखेंगे गायकों के गुण अफगुण पढ़ेंगे तो उसमें यह चीज अफगुण मानी गई है कि कान पर कान बंद करके इस तरह से आपकी आवाज सुनना जैसे सुर्फ सुनते नहीं जैसे ऐसे करते हैं अब एक तो साप ऐसे लगाएंगे साब और एक सा लगाएंग की जब आप इस तरह से करेंगे मतलब एक पैक्ड साउंड आपको आएगा लेकिन यह खुला साउंड नहीं अब देखिए अप जो sound आ रहा है वो ज़्यादा कुल आ है जब कि यह जो sound मुझे आ रहा है एक तो आप ऐसे बात करें और उसके बाद दौनों कानों पे हाथ कर यहां मुझे आगे रखना एकदम दबाना भी नहीं हलका सा आगे रखोगे तो आप देखोगे कि आपकी sound enhanced होगी ऐसा लगेगा जैसे आप microphone में बोल रहे हो अभी मैं बोल रहा हूं मुझे मेरी sound आ रही हो अलग है और इस तरह से मेरा हाथ है और distance भी आप देख सकते हैं मुझे एकदम पास में इतना distance है ठीक है इसमें मुझे जो मेरा sound आ रहा है अब ये वाला हाथ लेकर मैं कान में रखोंगा कान पर नहीं रख रहा हूं कान के थोड़ा सा close है और ये इस तरह से मुझे हथेली बनानी है अगर आप देख सकते हैं तो इस तरह से आपको हथेली बनानी है और ये जो pack है ये इस तरह से आपको रखना है ये जब इस तरह से आप करते हैं या फिर यही इसी कान पर भी इस तरह से आप करते हैं तो आपको अपना sound बड़ा enhanced आता है ऐसा लगता है headphones में बोल रहे हो या एकदम बारी आपको सुना ही देता है और इसमें कोई दबा हुआ भी sound नहीं आता है जैसे कि इसमें आ जाता है जो लोग कान बंद करके गाते ना से उसमें अपना सुर सुनने की कोशिश करते हैं वो खलत तरीका है क्योंकि उसमें वो sound बडल के आ रहा है इसमें नहीं आ रहा है आप दो तरीके बताए ऐसे हाथ लेकर ऐसे रख लीजिए यह है इस तरह से तब्सक्राइब अब बताया यह है अब देख सकते हैं मेरी हथेली कैसी बनी हुई है इस तरह से हलगा सा मैंने मोड लिया उन्हें पाम को थाकि यह कान ऐसे आजले अब वैसे आज़्ेंगे तो भी देखिया आपको थोड़ा सा उन्हेंज्ज आया ऐसे हैसे वो इसको direction दे रहे हैं कान की तरफ जाने का सीधा भी रख सकते हैं लेकिन ऐसा रखते हैं तो ऐसा होता है कि direct जो sound है वो यहां से निकल कर ये ऐसे जा रहा है और इसके उपर हमने और क्या कर दिया ये जो है ये complete pack कर दिया तो complete pack करने से क्या हुआ है अपनी आवाज आपको enhance रारी लेकिन ये जाहिर सी चीज़े इसका distance जैसे ही आप बढ़ा देंगे ये इतना distance से बोलेंगे तो कोई मतलब नहीं इसको जैसे ही यहां रखा अब आया sound है कि नहीं तो ये एक तरीका है जो आप इस्तमाल कर सकते हैं अपनी आवाज खुद सुनने के लिए और गाने के लिए अब जैसे मैं गाता हूं अगर आणा जी तना अ तना आणा जी तो कई बर क्या होगा शोर अगर है या आसपास कोई दूसरा साउंड मुझे सुनाई नहीं दे रहा है तो मैं कैसे गाओंगा आणा गपने पगपने पसाने पगपरे इस तरह से गा रहा हूं तो अलग है ओपन जा रहा है क्योंकि साउंड फैल रहा है जैसे ही मैंने हाथ से उसे पैक किया तो मैंने क्या किया साउंड को क्लोज कर दिया यह इस तरह से कर दिया तो बड़ा सा एचडी सा साउंड आता है अगर उसे हम ऐसे ही ले मैंन की टर्म्स में बोलें थो ठीक है यह टेक्नीक अपना के देखिएगा लेकिन हाँ इसकी इतनी भी आदत मद डाले ना कि आप चले पता चले स्टेज पे इस तरह से गा रहे हो या ऐसा यह ऐसा ही चोटा सा पैंतरा है जस्ट कभी कभार अपना सुर सुनने के लिए वरना आप जादातर कोशिश करें कि अपने कानों को ऐसा ही तैयार करें कि बिना हेड़फोन के वो डीटेल्स जो बारीकियां है वो सुनाई दे सकें यह इसकी आदत मद बार-बार मैं आपको कह रहा हूं नहीं तो कॉल को दोश मुझ पर आएगा कि यह क्या सखा दिया आपने आवाज सुनने के लिए आएसे सुनरों भी नाचरल नहीं सुना जा सकता गया नाचरल बिलकुल सुना जा सकता है यह सिर्फ एक छोटा सा एक तरीका है जिससे थोड दत नहीं डालनी है अपने को अपने को नॉर्मल अपने कान जो है मजबूत करने उनकी हेरिंग पावर जो है वो इन्हेंस करनी है तो वो जाहिर सी बात है शोरो खुल के लिए मैंने एक्सरसाइस बताई है कि जाधा अगर आसपास आपके इंस्ट्रूमेंट्स बज रहे हैं और आपको अपना साउंड सुनना है तो आप ये कर सकते हैं लेकिन यह करोगे तो जाहिर बात है आपके मुँल के आगे हाथ है तो आवास ब्लाक हो रही है तो आप आपकी आवाज सामने वाले को नहीं जाएगी प्रॉपर है ना तो यह आप रियाज में कर सकते हैं परफॉमेंस के समय मत कीजिएगा रियाज में अपना आवाज सुनने के लिए कभी कभार भूभी जादा नहीं ठीक है तो बस ऐसी कुछ ऐसी टेकनीक ती जो मैंने आप सभी लोगों के साथ संगीत धरा आपको डाउनलोड कीजिए उस आपको डाउनलोड करके ऑनलाइन क्लासेस जॉइन कीजिए मास्ट अनिशाथ प्रडक्शन को सब्सक्राइब कीजिए हम लोग इतने सारे गाने बनाने खजले बना रहे हैं उनको भी सुन लिया हमारे लेक्चर्स तो आप सभी लोग सुनते हैं लेकिन उन गानों को थोड़ा रिस्पांस कम मिलता है आप लोगों की तरफ से वह थोड़ा सा मुझे खेद है उस चीज़ का तो आप प्लीज उनको भी सुने सब्सक्राइब करें हमारे चानल को लाइक कमें शेर करें ज्या